अब से स्लावालेकूम जी स्टूड़ेंट्स आज यसी दास्तानी अदर्दा तीसरा टॉपिक सिसी बढ़ा गड़े पिएमएस दे वेश दास्ता नियादर पहला टॉपिक ही वारश्चा डूसरा टॉपिक मियामा मदबश्थ सैफल मलूक ते तीसरा टॉपिक हाशम शादी स मैं जिस तरह पॉइंट आउट कीता है कि एदे विच्चों को एक छड़िया जा सकता है किनी पहले दिन कर लए जान ते छोथा च्वाइस ते इसकिप कीता जा सकता जी ससी हाशम शाह मियमा मदबक्र साब हाशम शाह नो खिराजे तैसीम पेश करते लिखते ने हाशम शाह दी हश्मत बरकत गिंतर वेचना आवे दुर्रे यतीम जवाहर लड़ियां जाहर काडले आवे ओवे मुल्क सुखन दे अंदर राजा सी सरकरदा जिसके सेवी चड़े महिमे सुयो सी सरकरदा मियमा मदबक्ष ने अपने किताब सैफल मलूग दे अखीर वेच अपने तो पहले पचविंजा शायरां बारे एक एक दो दो तारीफी शेर लिखे ने हाशम शाह बारे कहन देने के हाशम शाह दी हश्मत बज़र्गी नो कहन देने वड़े आई नो कहन देने दबदबे नो कहन देने रोब नो कहन देने के हाशम शाह दी बज़र्गी वड़े आई और दबदबा और उदी बरकत गिनी नहीं जा सकती गिन्ती वेच नहीं आ सकती शुमार नहीं कीती जा सकती दुर्रे यतीम जवाहर लड़ियां दुर्रे यतीम कीमती पत्थर दा ना आए इसे तरह जवाहर पत्थर नोगी केंदेने यानि कीमती पत्थर लड़ियां यानि दुर्रे यतीम कीमती पत्थर दियां लड़ियां जाहर काडले आवे कहना है चारे ने कि हाशिम शादी वड़े आई बज़र्गी और दबदबा शुमार नहीं कीता जा सकता ओ ऐसा आला पाइदा शायरे कि ओ जो कुछ भी लिखता है ओ दुर्रे यतीम दियां लड़ियां तरह हुंता है ओ भी मॉलक सुखन दे अंदर हुए शायरी दे मॉलक सुखन कलाम गलबाओ शायरी दे सुखन मॉलक सुखन मॉलक वेज यई शायरी दे मैदान वेज राजा सी सरकरदा सर करता केंदेने सरदार नू, आगू नू, लीडर नू, रहनुमा नू केंदा हो शायरी दे मैदान वेच एक आगू सी या लीडर सी और ऐसा लीडर सी, ऐसा मन्या पर मन्या शायर सी जिस किसे भी चड़े महिमे, जिस किसे महिमनू सर करना, सर करता केंदेने सर करना यानी हासिल कर लेना, फता कर लेना मोहमे चड़ना केंदेने किसे मोहम पे निकलना केंदा ओ मुल्क सुखन दा, ऐसा राजा सी, ऐसा बादशा सी ऐसा सरदार या आगू या लीडर सी जिस किसे मोहम पे भी चड़दा सी जिसके से मोहम पे निकल दा सी उन्हों ही सर करके वापस हन दा सी मकसद कि जड़ा भी किस्ता उने लिखिया उदे बेचों ने ला जवाब अंदाज इख्तियार करके अपने आपनों मशूर कर लिया और लाजवाल कर लिया अच्छा जी कमाल दी गालवेक को मुझाबी क्लासिकल पोईट्स जड़े ने वारस्या उन्हादी लिखी सिर्फ एक ही किताब मास्टर पीस बन सकी हीर वारस्या मियामा मजबख्ष साब ने सतारा किताबां लिखिया है उदे जो सिर्फ एक कोई सैफल मलोग ने शौरत हासल होई इसे तरह फजल शाह नमा कोटी ला और दे शायर सी इना भी काफी सारे किसे लिखे लेकिन सोनी मईवाल शाकार किसा बढ़ी पीलू ने काफी सारा लिखिया वोसान वाले तक लब नहीं सकिया लेकिन उना दे लिखियी मिर्जा साहिबा शाकार मननी जान दी इसे तरह मौलवी गुलाम रसूल आलम पुरी उना दा एसन अलकसस और हाशम शाह दी यां काफी सारी या दरजनों किताबाँ विच्चों ससी एक शाकार और मास्टर पीस बढ़ी जाल वेच ससी दा मुख्टसर वेरवा या ससी दा तनकीदी जाहिजा या ससी दा सलूप दरज जाले यह दो ते क्वेस्चन इस तरह दा ही पुछ्च आ जानता है जी हाश्यम शाह दे ससी दा फनी दे फिक्री जाइजा पेश करो या ससी हाश्यम शाह दा तनकीदी वेरबा करो यह हुई क्वेस्चन देते पुछ यह जानता है सो मेरा जिस तरह पैटरन होंदा है यह हुई पहला पहला ग्राफ तुसी इंट्रो दे तो ओरते लिखना है ज़रा थले तारफ लिखिया हुई आए पेपर वेच बेलकुल नहीं लिखना आए अब्जेक्टिव बास्ते वे मैं ते जो दास्ते ना अगर कोई आहम है तो तुसी निशान लालो हाश्यम शाह बास लोका ना ख्याले कि हाश्यम शाह दे वलादत मदीना मुनवरा वेच्ची हुई और जदो चार साल दैसी ओदोएना दे वालत साब माइगरेट करके एथे पंजाब जगदेव कलां डिस्ट्रिक अमरत सर्विच आ गए हाश्यम शाह दे वालत साब दा खास स्वाल जे अंडरलाइन कार लो हाश्यम दा रभारी रंजीत सेंग दा दरभारी शायर कौन है याद ना दस्व जेना नो रंजीत सेंग ने थरपाल जिला स्याल कोट वेच यगीर अता किती सी अठाना सो एकी वेचा फोटो ऐसी और थरपाल डिस्ट्रिक स्याल कोट तैसील नारोबाल वेची दफनने तसानीफ में लिखन दे लोड नहीं जी अब्यक्टिव वस्ते दास्ते ना मजड़ी कोई मशूर चीज है सूफी बज़र्ग सी, माहर तबीब सी, मुक्तलिफ जबाना दे शायर सी इना दियां लिखियां, किताबां वीचों ससी मास्टर पीसे, शाकारे, टॉर्डस लेबस विच शामेले इस तो इलावा ही, रंजा, सुनी मईवाल, शीरी फराद, किसा महमूद शाह, घजनवी, दोड़े, डियोडे, लैला मजनू, बारा मा, काफियां, गांज सिरार, सी हर्फी मार्फत, मादन फैज, सी हर्फी, वामदा पीराने पीर, अब्दुलकादर जलानी इस तो इलावा तेब, तेरा मलन जूम, दियां किताबावी, इनने मन्जूम लिखियां सी, एक ससी मशूरे, और दूसरा, दोड़े के डियोडे, हाशम शादे, खास तौरते, मशूरे, जी, नेक्स्ट हाशम शादी, ससी, पहला पॉइंट, सिरफ वो पहली है, तिन चार ल objective वस्ते, दूसरा पॉइंट तो अडिया बनेगा, हाशम शादी, ससी, याद रखो हाशम शादी, ससी दा किसा, लिखन वाला पहला पहला शायर नहीं सी, जैसना वारत शादी, जी किसा-धान वाला पहला शायर नहीं, बलकि ने तो पहले हाफिज बरखूरदार, बड़ा न हाएं बड़ा वड़ा पोएट है आफिज बर खुरदार दी तो आड़े सले बस वेच जड़ा चौथा टापिक है ना दास्तानी अध़ता मिर्जा साहिबा उना दी शामिले हाफिज बर खुरदार तो बात सुंदर राम सुंदर दासा राम और तीसरे नमबर ते हाशम शाह ससी दा किस्सा लिखिया और हमेशा वास्ते अमर हो गया या नहीं बाकी किताबां वो शौरत नहीं हासल कर सकी हैं जो ससी ने हासल की थी यह सल चिस ससी पुन्नू साड़ी इश्किया दास्ताने लेकिन उन्हाने अपने किताब दाना ससी रखिया यह में वारस्या ने ही बंदे चार-चार मिस्टे ने तक्रीबंद 15-16 वी बंदा कसी मैं इस मजमून विच्वी डिसकस कीते ने चोटी बैर दा किस्सा है यानि मिस्टे बहुत लंबे नहीं है वारस्यादी बैर लंबी है यह दे चोटे मिस्टे ने कोशिश करना चार-चार बंद लिखो लेकिन जि ससीदा किसा बड़े दर्वी ले ढामे बेच बड़ा ट्रैजिडी किसा लिखिया है यह दी वज़ातो है नहीं मुन्फरद और नमाया मुकाम हासिल हो गया याद रखो हमेशा ट्रैजिक्ट जड़े किसे ने या कानिया ने या मूवीज ने या ड्रामाज ने ट्रैजडी ज्यादा सूपर हेट होंते ने बनिस्बत तर्बिया जड़े खुशी वाले ड्रामे कॉमेडी ड्रामे जड़े होंते ने उना दे ससीदे किसे भी तखली एक बारे हाशम शाह लेखते ने सुन सुन होद ससीदिया बातां कामल इश्क कमाया हाशम जोश तबीयत कीता वहम इत्वल आया होद पुनू दी कास्के जस तरह ही रांजा वेचे रांजा कास्के ती दो दा असल ना सी उसे तरह पुनू दा असल ना सी होद दी कास्के सुन सुन होद ससीदिया बातां यानि ससीदे पुनू दीया गला ससी दे पुन्नों दे इश्क दियां करना सुन सुन के कामल इश्क कमाया कि उनने बड़ा कामल इश्क कीता सी यानि उनने दे मशूर इश्क दियां करना सुन सुन के हाशम शादी तबीयत ने जोश मारया और किसा लिखन वाल उनना दा वेम आया इतवल इस तरफ यनि अनने ते कामल बिष्क दी वज्यात थो आशमशा दी तबcryat ने जोश मारया कि यूई ना ससी पणनों दे इश्क दा कामल बिष्क दा किसा बियान कीता जाए अच्छ जिननने इस किसे दे इंटरप्रेडेशन कीती उई दर्सते ने कि आश्यम शाहनों ससीदा किस्सा सुनके एदे विच कामल इश्क नजर आया ते दूजाओना दी तबीयत विच जोश आया यनि उन्हा अपने अंदर दी वारदात नो बियान करना चाया ते ससीदे किसे दे रूप बिच बियान कीता अच्छा जी है तोनों मिया साब मिया मा मदबख्ष वाले लेक्चर जी तफसीली दस्या सी कि मिया साब दी बाकी 16 किताबां क्यों नहीं सुपर हेट हो सकती है सिरफ एक दर्मयान वाली आठ किताबां दो बाद नौमी किताब सैफल मलूग की क्यों हेट्टून दी है ती वज़ाए वे क्यों मिया साब दे अन्दर दी गाल अपने जजबातों ऐसा साथ दी नमाइंड गी अपने जजबातों ऐसा साथ दा कथार्सिस करन वास्थ दे सैफलमलूक दा किस्चा लिख्या सी और सैफलमलूग देख किस्चे या सैफलमलूग देख डक्टर दे पिच्चे मिया साभ घुझ सी इस वस्थ तो किस्चा शहकार बन गया बिल्कुल उससे तोड़ह आश्म शाय नेभी खिस्छह दे आम लिखे तो जिस वे ले उने डिमांड की थी ते उना नो उस दरदीले पन दा इजहार करन वस्ते या उस दरदीले उस ट्रेजिडी दा दी सिमिलारिटी सिर्फ ससी बनुदे किसे वेची नजर आई और तुसी अगर पढ़ो ना कंपेरिटिव ले भी ही इतरा जा सोनी मईवाल मिर्जा साहिबा सारे हां किसे हां वी जो दरदनाग किसा ससी बनुदे एथे आके उना दी दाखली दे खारजी दुनिया एक नुक्ते उत्ते जदों जमा हुई यानि अंदर और बार एक हुए उननों महसूस होया कि अगर उस ससी दा किस्सा बियान करन कि वो अपने अंदर दी गाल दी बर पूर नुमाइंदगी इस जरीए कर सकते ने फिक्री दे फनी असलोब दे एक मेक हो जान गयरी उनना दी अंदर दी थाट, फिकर, सुच और उनना दा स्टाइल, अंदाज, अंदाजे बियान और जिसलिए कठे हुए कि अदब दे मैदान विजे कैसा फन पारा तख्रीक होया जे नोसी ससी हाशमशा कहने है ठीक है जी, एक पॉइंट दूसरा पॉइंट होएगा, नोट करो, खास्ता औरते, ससीदे किरदार, एक पॉराना फार्मेट है, जी, 2014 मेरी किताब, चपीस के अगवाई, उदे विच्चों हैं लेया, लेकिन, एक पॉराना फार्मेट है, आज कल इस तरह दा नहीं आंदा हाँ, पढ़ना जरूर है, ससीदे करेक्टर्स जरूर जेन विच रखनेने, ताकि अब्यक्टिब विच कोई पोच लवे, तो तुसी असानी ना लिख सको, फिर दास्ता ससीदे किरदार और ससीदा खुलासा, ए, तो अड़े टापिक दा हिस्सा नहीं है, ए, सिरफ अडिश ससीदे वालता ना आदम जाम, अब्यक्टिब ची पोच सकता है, ससी किसेदी हिरोएने, नजूमीने, वजीरे, अता तो भी, है उतो भी है, जड़ा कपड़े तो उन्दा कम करदा सी, दर्यावते कपड़े तो उन्दा हुन्दा सी, एक संदूग रुड़दा आया, जिदे इल्म रमल और नजूम उस वेले किस कदर पावर्फुल सी, कि बादशाह ने नजूमिया को लो हिसाब लो आके, इसलिए पता लगा दे उन्दा किया कि जी है ते बादशाह दी बदनामी दा बाइस बनेगी या बच्ची, यानि ऐसा इश्क कमावेगी, कि बादशाह दी इ सुरी, वजीरा ने किया कि बादशाह स्लामत तुसी एक जाइदा बच्ची दा फून अपने सेर न लवो, लेहाजा मश्वरे नालाया होया कि एक संदूग तियार करवाया गया लकडी दा, वो दे वेच उन्हों पैक करके, बहुत ज्यादा जवारात और हीरे रखके, दरि वो हीरे जवारात विच रखे गए सी, एक कपड़े तो औरहा सी दरिया थे, जो संदूग रूड़ दा जिसले ने वेखिया, पहले ते खौफ जदा होया, लेकिन फेर ने चुक लिया, वेखिया दे विच एक बच्ची सी, एवी बे उलाद सी, और नुकार लागे और अप पुनू किसे दा हीरो, बबन, बंबिया, पुनू दे पाई ने, सुदागर ने, काफले वाले ने, जड़े शायद अगे वेच फिगर आजेगी जी, मैनो जबानी इसले याद ने, शायद दास्दा सदा हरूंता दे मालक ने खुलासे वेच लिखिया था, पुनू दी मा, स ससीदिया सेलिया और काका आयाली, पेड़ बक्रिया चरानवाला चर्वाहाई, उदना काका, ऐस ससीदा खुलासा एक वरी जरूर पढ़ना बड़ा इंटरस्टेंग है, लेकिन विच किते नहीं लिखना, साड़ा क्वेस्टिन आपको शुरू होएगा, जिस तरह दाने पुचिया होएगा, तनकीदी जाइजा, या ससी आशमशादा तनकीदी बेरवा पेश करो, या फिर ससी आशमशादा, फिक्री फनी असलोग बियान करो, जड़ा भी उन्हें पुचिया होएगा, एक हैडिंग तो सी है, मेन हैडिंग देता हुड़ते, सफ़े दरमयान तारीशते ताउरते, हम्द ज़रूर लेख तासी, हाशमशादा नभी हम्द लिखी ये, और बड़े मुनफरद अंदाज दी हम्दे, वेखो ज़रा हिक्मत उस खुदावंद वाली, मालिक मुल्क मुल्क दा, लाख करोड करन चित रह्या, कोई पिछान ना सकदा, उद्रत नाल रहे सरगर्दा, दायम चर्ख फलकदा, हाशम खूग, हुई गुलकारी, फर्श फना खलकदा, जी हिकमत उस खुदावंद वाली, लाख तारा भी हिकमत, तारीफ प्यान करना मा, जो वाली के अंदे ने मालिक नूँ, वाली और मालिक एक कोई लफ़ने, मुल्क मुल् दा, यानी जड़ा, दुनिया दे हर हिसे दा, एक मुल्क दा, एक हिसे दा, माले के, लाख करोड रखरन चित्राईयाँ, चित्राईयाँ कें दे ने, चलाकीया नो, मकारीया नो, कि अन्दा जिन्नी मर्जी अकल तुसी कुमा आगे वेखलो जिन्नी मर्जी तुसी मकारियां ते चलाकियां करके वेखलो कोई पिछाण ना सकता लेकिन तुसी अल्ला ताला ते कुद्रत नो नहीं पिछाण सकते चातर चलाक नवी केंदर यानिंग चलाक तो चलाक लोग जड़ेंए और ला तरह दी गुद्रत दा अंदाजार नहीं कर सके गुद्रत नाल रहे सरगर्दा, अल्ला तरह दी गुद्रत नाल, सरगर्दा गर्दश में रहना, हर वेले गर्दश वेच रहनाए, दायम, काईम रहनाए, सरगर्दा, दायम, चर्ख फलक दा, हर वेले कुद्रत, अल्ला तरह दी कुद्रत नाल, हर वेले, चर्ख केंदेने, फलक केंदेने आस्मान नो चर्ख जड़ा अफ कर्व गोल गुलाई यह अस्मान दी जिस तरह साथी जमीन गोल है जिस तरह साथी उत्ते कर्व नजर अंदा यह गोल केंदा है अल्ला ताला दी कुद्रत नारी अस्मान दा एच चर्ख काइम दाएं में हाशम खूब होई गु बनदेने बनाओने यह गुलकारी करना पे होते ने ओनाओना गुलकारी करना केंदेने अथ Turn that विखो ऐ्र आ árशम खर लिखो ऐ हाशम शा अल्ला साथ इना खूब सूरती नार्णॉच दिना दा फर्ष बनाया ए। खल्क कीता एT तकरीख कीता है लेकिन है फानी फना के अंदे ने फना खलबा यानि अल्ला ताला ने ज़्डा इंतहाई खूबसोरती नाज़ दुनिया दा फर्श बनाया है फना हो जान वाला थे जी कहला वो कि अल्ला ताला ते कुदरत नाड जमीन, अस्मान सजे होए ने, डेकुरेट ने, बने होए ने, अपने-अपने मेवर और मरकज वेच, गर्दिश वेच ने, मसलसल लेकिन एक वेला आएगा कि सब को जी फना हो जाएगा इश्के हकी की अल्ह ताला ने काइनादी बन्याद इश्क उते रखी असी पिछे पढ़ दे आएगा, लव लाक, लमा, खलक, तलफ लाक हदीसे कुद्सियां वेच अल्हा ताला ने इशारा देता है कि नभी पात में दुनिया अक्ते जल्वा गर करन देगी सारा काइनाद दा निजाम बनाया गया काइनादी हर शेय वेचे जाते वाहिद दे चलकारे मेल देने हम तो मगरों इश्क दे हवाले नल जड़ा बन तकलीक कीता गया है उदे विच वी यह होई दस्या है कि हर हर रू इश्क दी असीर है यानि इश्क दी कैदी है यानि इश्क दृदा दौलत हर एक रू नो दुनी विच पेजिया गया है और फिर वापस बुलाया जाएंगा हिकमत नाल हजकीम अधल दी हिकमत नाल अल्ला दाला ने अपनी बज़र्गी नाल कारी करी नाल धिकमत नाल हकीम अजल दी तो मुराद अल्ला ताला यानि अजलाना हिक्मत वाला नक्ष निगार बनाया के अधा उन्हें ऐसा ऐसा नक्षो निगार बनाया है हर अरवा असीर इश्क दी कैद जिसम वेच पाया हर रू नू अल्ला ताला ने इनसाने जिसम वेच पाके दुनिया उत्ते पेजिया असीर कैदी नो केंदेने यानि इनसाने जिसम विच कैद करके इश्क दी बदोलत और इश्क की सी कि अपने महभूब नो दुनिया उते जल्वागर करना सी उसी वेको ना हजरत आदम अलियासलाम बढ़े उनना तो कई अजारा साल तो बाद नभी पाक सल्सल्म तश्रीफ ले आए एंजी नहीं होया कि नभी पाक सल्सल्म ने जल्वागर करना सी ते पहले देनी उन्हानों गुनिया होते यानि आदम जिस तरह आदम अलाहिस्लाम ते दर्जा और मर्तबा है कि उस अब दे बाप ने इस तवरा नहीं पेजिया बल्कि अल्ला ताला ने इश्क दी बदा दी पूरा सिस्टम बणाया पूरा नजाम काईनात बणाया फिर अदरत आदम आfa सॉके जो मखलूग ना बाहर इस थी अरज समा के जनी मखलूग जो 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 मखलूग के ना बाहर इस थी ओदी पुद्रत तो बार नहीं है ओदी नजर तो बार नहीं है अर्ज समा अर्ज जमीन नो केंदेने समा अस्मान नो केंदेने जमीन नो आस्मान बेचे जो जो भी मखलू के सारी अल्ह ताला दी नजर बेचे हाशम जोश बुखार इश्क दे हर एक शान बटाया ऐ हाशम शाह इश्क दे बुखार ने ये इश्क दी तपश ने इश्क दी शिड़त ने हर एक चीज नो पैदा करन दा पतलब बहाना बढ़ें अपने अपने इश्क दी खातर नबीनों महभूबनों जल्वागर करन वास्ते मुख्तलिफ शकल और सूरत विच अपने आपनों भी जाहर कीता और नजाम दुनिया भी बनाया किस्सा लिखन दी वज़ा किस्सा क्यों लिख्या पहले वैसे आगया जिक्त आश्म शाह ने अपने तबीयत दे जोश पार और ससी पनुदा किस्सा लिख्या सी ठीक है जी क्योंके उना दे जड़ांदर और दर्दर ट्रेजिडी सी और सिमिलारिटी उना नों सिरफ ससी दे किसे वेची नजर आई एदे बावजूद आश्म शाह अपने आज़ी बारे लिखते हुए कहन देने कि मैं आज़ी बस गुजाराई कीता है कोशिश ही कीती है हुसन कलाम जो शायर कर दे सुखन ना साथी आया कहनदा जिस तरह खूबसूरत कलाम शायर बियान कर देने हुसन कलाम याँ खूबसूरत कलाम सजा सवार के अच्छा कलाम आज़ी इनकिसारी एदरवाइस ससी पुनुदा किसा शाकार मनने आज़ाएंदा और उस्ताद शायर भी इननों इस गल्नों इतराफ कर देने कि अंदा जैसा शायर खूबसूरती नाल शेर या कलाम पेश कर देने वैसा सुखन न सथीं आया, वैसा सुखन मैं नहीं कह सकिया सथीं यानि मुझे हमें, मुझे वैसा त्रीका करtre नहीं आया ज़ीहा कूउ अकल जो शवूर साधा कि अपने वह लोग कोशिश करके अपनी अकल अपने शौर दे मताबिक ससी दा किसा सुना देता है सुन सुन होग ससी दिया बाता कामल इश्क कमाया आशम जोश तबीयत कीता वहम इतवल आया है बेशा कहना लिखना क्यों गया पहले लिख चुके है आशी पहले उत्ते यहा चुकी है इस वस्ते आयथ है दो शेर भी काफी में आदम जाम ते उदी बादशाई दा जिकर आदम जाम तो अनुद से आए कि सिंदा इलाका भंबोर यह तो ससी दा तालक सी भंबोर दे इलाके दा आदम जाम बादशा सी सरदार सी राजा सी ओ ते उदी बादशाई दा जिकर बड़े खुबसूरती नल ते इन चार बंदा वे चुना कीता है बड़ा खूबसूरती ना जाहो जलाल जाहो जलाल के अंदेने मरतबे नूर, मुकामो मरतबा बादशाई, अमीर वजीर गुलाम, लशकर ते शेहर बंबोर दा जिकर कीता है तेना बंदने जी तुसी कोई शार्ट कार ले विच्छों, चार-चार लाइन्स दाना तेना बंदने जी तेने कटे यानि तेना बंदना वे चो पूरा उदी बादशाई दा नक्षा उनने खेचते ता है आदम जाम भंबोर शेहर दा साहिब तख्त कहावे आदम जाम भंबोर शेहर का साहिब तख्त कहावे यानि बादशाँ कहलाँदा साहिब तख्त तख्त उते बेन वाला कहावे कहलावे आदम जाम भंबोर शेहर दा बादशाँ कहलाँदा जाह जलाल सिकंदर वाला खातर मूल ना ले आवे किनदा उदा जाहो जलाल होदा मुकामों मर्तबा सिकंदर यानी बाद शामा जैसा या पिर अलेक्जेंडर दी ग्रेट सिकंदर भी लेसा ही देओ कि होदा जाहो जलाल या मुकामों मर्तबा सिकंदर आजम जैसा सी खातर मूल ना लेवे कहना हो किसे नो खातर वेज नहीं सी लेंदा हरकेज किसे नो खातर वेच नहीं सी लेंदा हरकेज किसे नो कोज नहीं सी जानदा वहूश वहशी दरिंदे तयूर तायर हुंदा है परिंदे उदी जमात तयूर वहशी दरिंदे परिंदे जनावर जानवरा नो केंदे ने जानवर आदम इन्सान नो केंदेने हर एक सीस निवाए सीस सीर नो केंदेने निवाए जुकावे केंदा जो वी वीशी तरेंदा जानीवर तरेंदा आदम इन्साण सी огदेगे सीर जुकांदे सी हाशम आ African जबान न सकती कौन تعریव सुनावे ऐ हाशम शाह मेरी जबान आजज़े मैं उस बादशादियां तरीफा नहीं कर सकी ठीक है जी जाहो जनाल उसे मुकामों मर्तबे दी तरीफ करना मेरे वसो बारे शैर बंबोर मकान इलाही बाग बहिश्ट बनाया यहांदा शैर बंबोर ऐसा खूबसूरत सी ऐसा खूबसूरत मकान या इलाका सी एंजी लगदा सी अल्ला काला ने जन्नत विच्छों एक बाग जड़ा शैर बंबोर नो बना देता है यानि हैंज क्यालों के शैर बंबोर, जन्नत दे बागा विच्छों एक बाग सी, डैजर्ट है जी सारा बंबोर, सारा डैजर्ट है, लेकिन हो कहने ना डैजर्ट दे विच्छ भी जंगल में मंगल करना, उन्हें जंगल विच मंगल कीता हुआ सी, फर्ष फरोश चमन गोल ब बूटा हर एक जात लगाया, पामे डैजर्ट सी कहना दा, फर्ष उते, जमीन उते, फर्ष फरोश यानि जमीन उते, फर्ष उते, फर्ष फरोश था कोई मतलब है, यानि जमीन उते, चमन हर जगा ते, हर पासे बाग सी, जमीन नो हर जगा तो बाग बनाया गया सी, गोल ब बूता हर जाद दा यानि मुक्तलिफ रंगान दा मुक्तलिफ इक्साम दा लाया गया सी नदिया होज तालाब चुफेरी चुतर्फी नदिया तालाब चारो पासे रालमिल खूब सुहाया चार चुफेरे नदिया और तालाबाने इलाके नो बाग नो भंबोर शेर नो खूब रूह रहे विच फस्या दाम फरेब बिच्छाया ऐ हाशम शाह एजी लगदा सी कि उन्हें चार जो फेरे जड़ाए एक जाल जिया बिच्छा दिता हुए जिस तरह इंसानी जिसम विच रूह फस्या हुए ना उदाओ बाग उदाओ भंबो शेर वेख के बंदा फरेब तोके मिच पह जा जाना सी, यनि के इन्हें की अधार जाया जाना सी जिस तरह उन्गाजानाह जाना के नदिया होजर होजर श्यादाओब के ठाददाध थी जान्दा ही अमीर, वrise, हुलाम करोड़ा दिता अदाद विج सी लशकर फूज लख़ा करोड़ा दिता दाद विज सी खजाने बेहिसाब देफ़ागस यानी करोड़ाविच सी बैरक, सुर्ख, निशान हजारा बैरक केंदेने चंडेनू निशानू परचम चंडा निशानिया बैरक सुर्ख निशान हजारा केंदा चार चुफेरे उन्हें अपने जड़ी बांडरी या सुर्ख लाने दे परचम लाए हुई सी शाम गटा समयाने ते ओदा जड़ा आल दौाला सी सारा बैलकुल एज़ी लगदा सी जेस तरह शामदा वक्त हुए और कालियां गटामा अस्मान होते चांगा हुए समयान तो मुराद अस्मान पैसे समान मुराद हुँदा है इन्हें तुसी इस तरह समझ सकते हो कि इन्हीं ज्यादा करोड़ां दे इसाब हो दे खिद्मतगार गुलाम अमीर वजीर और खजाने सी कि उद्धा चार चुफेरे सुर्ख रंग दे निशान लाके अपनी बाउंडरी जाहर कीती हुई सी और उद्धी शानों शोकत पता लग दी सी यानि बारवान वाला कोई फॉरण पिछान लेंदा सी क्या किसे बहुत वड़ी सल्तनत दा यानि बाउंडरी या आगाज हो रही है खामन खैर फकीर मुसाफिर साहिब होश दिवाने मुसाफिर साहिब होश यानि होश मांद लोग और पागल यानि दिवाने लोग खा पी रहे सी मुस्त विच सबनों खाना फराहम कीता जान दा सी हाशिम एस गमी विच आजिज हुवस उलाद ना खाने लेकिन ऐ हाशिम शाह हमेशा इस गम विच रहन दा सी इस गम विच मुसलसल जिन्दगी गुजार रहा सी के ओदे खाने यानिकार आउलाद में सी पाकिसगी ते नफासत अच्छा जी हो इससे ही वज़ात हो ना हर वेले मुसलसल अला ता गुलो मनता मंगदा रहनदा सी दौावा मंगदा रहनदा सी और बे अंदाजा खेराब करता रहनदा सी आखिर कार अला तरह दी रहमत जोश्वे चाही लखा मनता ते क्रोड़ा दौावा मगदा सी सी दा जनम होया सी दे जनम दे असार ते मलका दे हामला हूँ दा जिकर हाशिम शाह ने खास रख रखाऊ पाकिसगी ते नफासत नाल कीता है असल जैसी हो दिया फनी खुबियां बियान कार रहे हैं जड़ा है आशिम शाह दा प्रेगनेंसी बारे जड़ा दसना है ना बड़ा बापर दा जया उन्हें दस्या है दुर्रे यतीम सदफ विच आहा दुर्रे यतीम कीमती मोती पत्थर मोती सदफ सिपी नू कहन देने अला तरह दा निजाम है सीप जड़ेने समंदर वेच होंदेने समंदर दा पानी खारा होंदा है उस पानी वेच सर्वाइब दे करदेने जिंदगी दे बसर करदेने लेकिन उदे वेच मतलब नमी जिंदगी वास्ते यानि ओ मोती पैदा होन वास्ते ज़रूरी होंदा है ययानि साफ पानीडा नमक दा पानी नाई नक दा पानीडा बारश दा पानीडा सिपी वेच कपक दा भी तो दे अंदर फिर अ लह तर्लाप दी खुदरत ना मोती बंदा तो एन्नों ने सिंबोलीकली दस्याए और एफसाहत और बलागत या इन्ना बलीग अंदाजे कि आप पंजाबी अदर विच यस तरह दी होर मिसाल नहीं कोई मिल दी जदी दूसरी मिसाल पूरी पंजाबी शायरी विच नहीं मिल दी या प्रेग्नेंसी दी सूर्टे हाल नहीं जिस तरह बियान कीता है जिस तरह परदे नड बियान कीता है दुररे यतीम सदफ विच आहा सुने पकार देलान दी कि अन्दा अल्ला ताला ने दिलांदी पुकार सुन लई और दुर्रे यतीम मुत्ती सदफ देंदर पैदा हो गया यानि बादशादी जड़ी मलका सी ओ हामला हो गई फिरी बहार शगूफे वाली हो उम्मीद गुलांदी कि अन्दा मौसमे बहार आया यानि बहार फिरी यानि खिजा तो मौसम फिरके मौसमे बहार आगया शगूफे यानि गुंचे जिन्नों कि अन्दे ने फुला दिया कली उन्दी ये कली तो बाद शगूफा हो जाए शगूफे तो बाद फिर फूल बनदा के अन्दा है मौस में बहार आया कलियां लाग गई यां शबूफे बढ़ गए थे उमीद हो पई कि हून ठोल भी खेलनगे छेज मलूग हुई अब रेशम छेज के अन्दे ने सेज नो बिस्तर सेज मलूग के अन्दे नर्मो नाज़ग हुई अब रेशम, अब रेशम के अंदे ने रेशमी, आही सख्त सूलां दी, अच्छा जी हो केंदा है कि उदी जिन्दगी वे जड़े दुख, तकलीफां, परेशानियां सी, हो की सी उलाद ना होन दा दुख और तकलीफ, केंदा हो खतम हो गए और उदा जिन्दगी है, उ हाशम वेख हो ए गुल लाला, केंदा हाशम शा वेख हो हर पासे गुल लाला नजरान लग पेने, होग, होवेगी, फ्यूचर दसनवास दोने, बहार फुलां दी, केंदा हर पासे गुले लाला नजरारेने, उन चार जो फेरे पुलां दी, गुलां दी, बहार नजरावेग सरापा ने गारी सरापा के अधेना जी सर ता पा यानि सेर तो लह के पहर तक एक-एक करेक्टर दी स्पैशल जड़े में करेक्टर हो ने हीरो ते हरोएन उनने जिसम दे एक-एक से दी तरीफ कीती जनती किरदारां देख एक आंग नो उगेड़िया जानदा है प्रॉमिनेंट कीता जानदा है नुमाया कीता जानदा है ते इसे चक्कर वेच बाज़ुगात और्यानी यानि वल्गेरिटी दा पहलू भी नुमाया हो जानदा है लेकिन आशमशा ने अपने किसे दे हीरो दे हिरो इ लतिलकदर शबे कदर वेच होया मिसल हलाल दरखशा और उग कैसी खूबचूरत सी जे में मिसल एक्जेंपल मिसाल हलाल के अंदेने पहली रात दरखशा चमकदा होया जेस तरह नुजाइदा बच्चा होंदा ना पैदा होंदा बच्चा इस तरह जेस तरह पहली रात दे चानदी चमक होंदी, ये चमकदार होंदा है, कहनदा ससी ने शबे कदर नो जनम लेया और वो बेलकुल हलाल, चमक दे होए हलाल जैसी सी, वेख बे आब होमन, नग मोती, मानक लाल बदखशान, कहनदा हो इन्ही खुबसूरत सी, कि उन्हों वेख के बे आब कहनदे ने शर्म हो रहे सी, बेआब होमन, ये शर्मन दा हो रहे सी, नग, या जड़े नग मौती, पतथर हुंदे, नग मोती, मानक लाल ना सारे आंड़ा कोई मतलब है, बदखशान कहनदे ने एरां दा पुराना ना, कहनदा है, कीमती तो कीमती, बदखशानी, लाल, मानक, मौती, नग, पथर, ससी दा खूबसूरती और हुसन वेख के बेआब यानि शर्मिंदा हो रहे सी कि उना तो भी ज्यादा खूबसूरत सी अकल, ख्याल, क्यासों बाहर केंदा ओदी अकल ख्याल तो, अंदाजे तो बाहर सी नजर करे वाल नकशा क्यांदा जड़ा होदे नक्ष वाल गोर करे वाल तरफ नक्षा नक्षोनिगार क्यांदा होदी नक्षोनिगार वाल गोर करो ते अकल अंदाजे ही नहीं सी कर सकती कि मालक ने खालक ने उदा कैसा खूबसूरत नक्षोनिगार बनाया है यानि हो अकल तो ख्याल तो कियास तो अंदाजे तो गैस तो बार से हाशम आख तरीफ हुसंदी हाशम मैं हुसंदी की तरीफ कमा शमस मिसाल जर अफशा कैंदो इस तरह दिसी जिस तरह शमस सूरज नू केंदेने मिसाल एक्जेम्पल जैसी जर अफशा चमकता हुआ दमकता हुआ सूरज जैसा ससी दा खुसंसी पुनूदा सरापा ससी आन डिठा तुसी कोई एक सरापा लेक सरापा ज़रूरी नहीं है दोनों लिखने ससी आन डिठा वेच नीदर ससी ने नीद वेच डिठा देखा होत बेहोश जो खाबूं ससी ने वेखिया कि होत सुता हुआ है बेलकुल खाब वाली यानि सुता हुआ बेहोशी वाली सूर्टे हाल सी होगी लेकिन सूरज वांग शुआ हुसंदी बाहर पौस निकाबूं ससी ने जिस वारी सब्सक्राइब पहले वरी पुन्नों वेखिया उस वेले उसुता होया सी उदे मूँ देख निकाब सी लेकिन निकाब दा कोजी हिस्सा जड़ाए वो चेरे तो हटेया होया सी जड़ी है शोमा निकल रही है वेल्कों लिस तरह दिया है सी कि मैं सूरज विचों शोमा निकल दियाने यान्य पुनन इन्ना ज्यादा हसीन सी कि उता हुसन निकाब दे विचों भी ज़लका या डलका मार रही है सी जेलाख पास दूप छुपाइए आवग मुश्क गुलाब गुलनु जिनना मर्जी छुपा के रख लिए यानि पुनू दे खुबसूरत चेरे निकाब नाल जिनना मर्जी छुपा लगो फिर भी जिते गुलाब होनगे जिते मुश्क होएगा खुश्बू आई जाएगी यानि कैंदा मकसद कीए कि पुनू दा हुस्ण निकाब भी न चुपा सक्या हाश्ण हुस्ण पृद न चुपदे ऐ हाश्ण शाहा हुस्ण यानि हुबसूरती और पृद यानि मुवबत कदी ने चुपदे तारक होन हजआबो हिजाब तर्क करके हिजाब छड़के जाहिर हो जन्देने तारक होंदा चड़ना तर्क करना हिजाब विच्चों पर्दे विच्चों खुद बाखोदी नजर आ जन्देने मनजर ने गारी मस्नवीदी खास टेकनिके यानि शायर ने दसना होंदा है कि जड़ा किसा लेख रहे है उदा आसपास आलदवाला या मनजर कैसा है उन्हों शायरी दे जरीए पेश करना होदा है ससीदा और बाग जिते पुनु आगे ठहरता है जो उसे खुलासा पड़ोगे न तो और उसारी कानी समझा जेगी उदा मनजर नामा बियान कार रहे है कि और कैसा बाग सी बहुत अजायब सरू खलोते हैं कहनता है उस बाग बड़े अजीब और गरीब किसे हैं सरू दे दर सरू बहिश्ट गुलजार विच्छों कही इर्दा काद ऐसा लंबा सी जिस तरह जन्नत विच्छो आए हुए सरू दे दरख्ट होना बहुत अजायब सरू खलोते हैं बाग जो फेर दिवारां क्यांदा है बाग दिया दिवारां दे चार चो फेरे सरू दे लंबे लंबे सी फर्ष जमेन जमुरद आहां जमुरद सबस रंग दा ग्रीन कलर दा पत्थर होनता है कि अंदर जमेन सी हो थे इसकादर सब्जा और घास सी एंजि लग रहा सी कि का नहीं है बलके जमुरद पत्थर दा फरश लगा हुए साबत नक्ष निकारां और उते उते भी नक्षो निकार बने होना नैरा होज फौरे बरसं क्यांदा नैरा और तालाब विचों फौरे लाए होए सी हर हर चौक बहारां और हर हर चौक वेच यानि बाग दा अंदर जस्तर तो शाली मार गार्डन दी मिसाल लेला हो कि अंदर छोटे छोटे चोटे ना चुकोर आहाते बनाए होएने और हाते बेच हर पासे पाणी नाल फौरे लाए होएने होने भी तुस्या शाली मार बाग दी मिसाल देख सकते हो बिलकुल उससे तरह कहनदा चार चौफेरे नैरा और होजांदी मददना बाग दे हर हर चौक वेच फौरे फौरे लाए होए सी हाशम शौर जनावर कर दे मोर चकूर हजारा और बाग दे विच जानवरां दा शोर सी और मोर और चकूर हजारां दी ता दाद विच बाग विच फेर दे सी घायल इश्क खड़े गुल लाला नाल लहू मुख दोते क्यां दा गुल लाला इनी ता दाद विच लगे हुए सी और लाल सुरख जस त मूँ उते जिस तरह लव मालके खड़े हूँ क्यांदा है बाग दे वेच लाल सुरख रंग दे जड़े गुले लाला खड़े सी ओ एंजे लागरिया सी जमेनाने उन नाल मूत होता हुए या फिर है इश्क दे वेच गायल ने इश्क दी वजय तो घायल होके उनने ऐस उरते फाल बन गयी है सेब, अंगूर, अनार परे सेब और अंगूर और अनार भरे रस ऐसे रस परेशी चौंजे ना लामन तूते कि तूते भी उनना दूप चौंजे नहीं ला रवेशी यानि तूते अगर चुछ लादें ते वो सारा फल खराब हो जिंदा है कि अधा उस बाग दी खास गाल है ऐसी कैसे रस्पर रे फाल सी होते जड़े किसे भी जानवर ने छेड़े नहीं सी हुए किसे भी परेंदे नहीं जखमी नहीं सी कीता हुए कमरी कूक करे फर्यादा सरु अजाद खलोते है कमरी परेंदे दनाए परेंदे केंदा बाग वेचे कूका और फर्यादा कार रहे सी मतलब बोल रहे सी शोर कार रहे सी रोला पार रहे सी सरुद दरखता होते अजाद बैठे हुए कमरी और दूसरे परेंदे उक पुकार यानि शोर्ब मचा रहे सी हाशम वेख बहार चमंदी रू रहे वे च खोते ईह हाशम शाः बंदा उस बागदी बहार वेख के उस बागदी रौनक वेख के इन्सान दा रू गोते खान लग पेंदा सी कि ने खूबसूरत बाग किस तरह बढाया गया थी यानि इनसान दी अकल दांग रहा जानती सी उस बाग दी खूबसूरती बेक थी दर्द थे सोज दर्द थे सोज भी मस्नवीधा खास होंदाए जी ट्रैजीडी जड़ा है ना ट्रैजीडी मियाम अम्मद बख्ष साहब ने दिया बड़ा लिखिया कि जिस शायरी वेच सोज या दर्द ना होए उस शायरी नो कहने दे शायरी नहीं मन्या देंदा मियाम अम्मद बख्ष ने जड़ा शायरी दी डैफिनेशन और तारीफ की दिया ना लंबा जोड़ा एक चैप्टर रे पूरा सैफल मलूख वेच हो कहने देने कि अगर देले वेच दर्द ना होएगा ते फिर शायरी भी नहीं होएगी वो इते दर्द बनियादी चीज़ गरार देंदें इसके सेवेच कई मुकामाद उत्ते कारी दर्द ते सोजों को दास दी उन्हीं जुदाई वे चोदे मापयां दा बुरा हाल उन्हों सबको चढ़ चढ़ागे ससी दा सीर होगे बैग या है पुन्हों भी अपने मापयों दा किलोता बेटा सी तो दे पेरेंस दा जो हाल होया ओवी बड़ा ट्रेजिक सिचुएशन इसके से दी ससी दे पुन्हों पता लगा कि पुन्हों दे लजा चला गया है जबर्दस्तियों दे पाई लागे इने जो सबको चढ़ चढ़ा के कली नंगे पैर सस्थलावाल डैजर्ट वेच दोड़ पई अपने महभूब नों अपने पुन्हों नों हासल करने वस्ते और मारी गई एवी बड़ी ट्र खुला साइदा जरूर पढ़ना फेर तो अनूं किसे दी सही समझा जानूं है रात पई बैपास पुन्हों दे जीब मिठी देल काले अंदाज रेखो तुसी आशंचाद है रात हुई पुन्हों दे पराजडे उनूं लैन वस्ते आये सी पुन्हों दे कूल बैगे उनुन पुन्हों नू मोट ससी दी परपर देन प्याले शराब नोशी तो रिवाज सी जी हो कहन दे उसवे ओ पुन्हों शराब दे प्याले परपर के दे रहे सी असल वे चो शराब दे प्याले नहीं सी बलकि ओ ससी दी मोट दे जाम सी क्योंकि जिस वे लिए नशे वे दोत्त हो ससी दे पुन्नू तो उन्हों फिर चुप चाप जबरदस्ती नाल लेगे और ससी नू कल्ना छट गे वेखो हाशम शादा उन्दास उनकी दर्द दिलांदा जानना उट चरामन वाले केंदा उर्चरान उन्हों की पता के दर्दे दिल की होंदा है इश्क की होंदा है प्यार मबद की होंदा है गर उन्हों केंदा पता होंदा ते फिर होत पुन्नू नाल और ससी नाल इस तरह करते है आशम दोश नहीं करवाना नाल ही फिर केंदा है यूनिवर्सल गाल बियान क कि इश्क नहीं कई करानों तबाव बर्बाद कर देता ससी होन सवेरे जिसले होश वे चाई शराब दे नशा उत्रेया पुनू दी खबर सुनी वेख्या आस-पास पूजी नजर नाया पुनू दे पिछे बे सरो समानी दी हालत वे ठलावालना संदे मौके दे हाशम शादा इ इंतहाई दर्दीले ढंगता अंदाज बियान करो होन डैजर्ट वेचर मतलब सुल्तान बहुज दस्या से ने कि डैजर्ट चे सफर करन वस्ते पानी बुनियादी जरूरत होंता है लेकिन बगएर साथ वस्मान तो बगएर पानी तो इवन नंगे पहर डैजर्ट वालों न सफर शुरू कर देता होन की हुएगा वेको तुसी आशंचाथ अंदाजे बयान कर असबाब लिया शहजादी कियों जो राखटर दा खटर दा खटरे वाला रारस्टा कि अन्दा शहजादी ने ससी ने सारा असबाब यानि माल असबाब ना लिया यूँ के रस्ता बहुत वेच्छ जड़ी ओदे वेच्छ खून सी उन्हों बतौर पाणियों ने लिया और जड़ा ट्रेज़ीटी सी दर्द सी पुन्हों दी जुदाई दर्द सी उन्हों उन्हों अपना गाइड बनाया यह ना चीजा ना नहीं डैज़ट वेच्छ सफर की ता हूं तुसी वेखला वो बेसरो समानी दी आ लगी यह ना बेसरो समानी एक कि गन्नीक देर तक डैज़र्ट की फिर सकती जी ता टम्प्रेचर फच्पिंजा डिग्री सांटि ग्रेट च्रिंजा बिग्री सेंटिग्री सा क्मूं त다 गाले वेच वाल अखी वेच सुरुपी वाल खोल के गले प सुरख गुसा कहलो गुसे दी बजातो, सोज कहलो धरत दी बजातो, जुदाई दी बजातो और जनून पागल पान, कहरदा सी, घजबदा सी जनून ना पानी दी होश ना पुराग भी होश सिर्फ और सिर्फ दर्दसी जन्होंने रेबर बनाया और अपना सफ़र शुरू कर देता हाशम वेख अहवाल कलेजा हाशम वेख अहवाल ए हाशम-शा बेखwhy हाला बेख के कलेजा घायल शमस का मरदा सुरज और चानदा बेख। फट गया उसके अंदाजा करो ना कैसी सूर्टे हालने रसी है कि अन्दा ऐसी घमनाथ सिचुएशन सी कि शम्सों कमर भी घायल हो गया उन्दा कलेजा फट गया नाजक पैर मलूग ससीदे मेंदी नार संगारे ससीदे नाजक मलूग मलूग नाजक नों केंदे ने पैर जबने मेंदी नार डैकुरेट सी संगारे जबने सजाए होए पैर आशेक वेख बहे एकवारी जी तिना पर वारे क्यांदाओ ऐसे खुबसूरत पैरसी कि अगर कोई आशे को ना पैरा नोई एक वरी वेख लवे तो दे उत्ते कुर्बान हो जे जी तिनहा यानि उन पैरों पर जी वार्द वे अपना जान कुर्बान करते भी वो यानि इन्ने नर्मो नाजक मुलाइम और मेंदीनल डैकुरे मेल से बालू रेग तपे वेच ठाल की जो व enslबुल्ननढ भुटे आरे अलू रेक बलदी तपी रेक टपे वेच थाल के अनदर थालदे वेच ये रेद जलती हुई दहकती हुई रेक इस तरह दी सी यस्तन्था यहनि इननी घरम सी इनी दहक रही सी कि भुटे आरे जानी भठी वाले जड़े पठीयले दाने नहीं पुन्दे किन्दा अगर ओ जो उस रेट वेच सुख दे ते जो भी पुन्ने जाने सी यानि इन्नी गरम रेट सी ज़े वेच ससी ने पैदल नंगे पैद सफर कीता हाशम वेख यकीन ससी दा फिर नहीं देल हारे के अगर वेखो हाशम शाह ससी दा यकीन और थाबिद कदमी कैसी सी कि उनने इन्नी शिदत वेख के भी देल छोटा ने कीता देल विज तपश थलादी गरमी आन फिराक रिंजानी के अन्दा है देल वेच तपश सी उत्तो थलादी गर्मी सी उत्तो जुदाई दा दर्द रंजानी केंदे ने रंज फिराग केंदे ने जुदाई जुदाई दा दर्द तेने में साला नो ज़रा समझो ऐ हाशमशा देल दी तपश यानि देल वेच शिदत दिल दी शिद्ट यानि पारा दिल होना गमगीन दिल होना दोसरे नमबर दे फ़र दैजर्ट टपता हुआ सहरा ठला दी गर्मी तीसरे नमबर दे फिर जुदाई दा दर्व तीन चीज़ां के अंदा मिल के कठ्टियं हो गई या किच्रक नैन करन दिल बरियां चोन लबां पर पानी केंदा नैन अक्खां किच्रक बाबा फरीद वेच सी ना किच्रक बनने धीर किनना चेर तक, किनी देर तक नैन अक्खां उदा साथ दे सक दियां सी दिल बरी कर सक दियां सी और होंटा होते पाणी गिरा सागी दिना सी अज़रा सिचुएशन समझे वाश्यम शाला कमाल बेखो पाणी जोदे कोल है नहीं सी होंट और हलक बेलकुल सोख रहे सी तो पाणी की सी जड़े आंसू टपक रहे सी होंटां दे होते ओनों पाणी दा कम फराम कर रहे सी ओधर प फिर फिर डाड करे हाठ देलदा परजद बहुत वेहानी डाड केंदेने जबरदस्ती हाठ केंदेने जेदनों केंदा है देलन देए बहुत बार-बार फिर फिर डाड करे यानि जबरदस्ती करे जेद करे देल जड़ाए और बार-बार जबरदस्ती जबरदस्ती कार रहा तो तुर्दी जा तुर्दी जा परजद बहुत विहानी विहानी में गुजरनी लेकिन जिस पे लिए बहुत वक्त गुजर गया जिस पे लिए बहुत वक्त गुजर गया हाशिम याद भंबोर पेयोसू तूट गया मानने मानी इस पे लिए उन्हों आया पता लगा कि होन न आते हो भंबोर वापस जा सके दिये और ना यह उन्हों पुनू लपे आए या ते पुनू रस्तेज कि ते मिल जांदा ना ते उधा चलो जड़ा उधा सफर सी यह उन्हों कोई धारस बंदान वाला यास्ता देन वाला मेल पेंदा फिर ते ठीक सी उन्हों भी नहीं मिले भं अभर चाहनि थें तो Paम ले आय है उस्सी दी जजबाती कैफियत वेखो ऐखनён, यह उद्ध रखर ड़न से उधीन, बन तो not. उन्हें वाक्षाथ मेरे धार सब्कुन भी नहीं मिले यह अमें कोजम मिले और ना वापस जान जूट कि रही बंबोर शायर किते दूर रहा गया सी उदे जिसम वे जान बेलकुल नहीं सी रही मोसम दे शिदत ठकावट बे सरोसमानी दा आलम बेलकुल डे साटो के डिक परी ओड़क वक्त आखरी वक्ता आगया कैर दिया कुकां गजबनाग के समदिया कुकां मारिया रुई परी सुन पथर टाल जावे कैंदा ऐसा पूकां सी ऐसा रोना सी होदा कि पथर सुन लेंदा तो भी टाल जानदा जिस उस उट पनूनू खड़ेया मर दोजखवल जावे अच्छा गुसा फरकी काट रही है कि जिस उट ने पनूनू खड़ेया यानि लागे गया जड़ा उट उनला के के गए है या फिर उनो मेरी तरह जड़ा जावे और मेरी तरह ही या बल जई हो गही या मरन वाली हो गही या मर्रह रही है वो भी यल्ला करे इसे तरही मेरी तरह जो दाइदा तीर लगे उनो और डैजर्ट वेची जलके सड़के मर जाओ हाशम मौत पवे किरहा नो किरहा उंटा काफले वाले उंट ऐ हाशम शा काफले वाले उंटा नो मौत पवे तुखम जमीनो जाए और उना दा बीज तुखम बीज नसल उना दी जमीनो तो नसल खतम हो जाए उना के वेखो ज़रा कैसा खुबसूरत है जिसले महबत हों दीए ते फिर महब दी हर चीज महब दी हर चीज महब दी हर चीज महब दी अच्छी लग दी पारह सख्त जुम्ले बोलन मगरो ससी नो ख्याल आंदा है कि इश्क वेश किदरे इस तरह दे बोल बेद्वी शुमार ना हो उस उट नो क्यों बदवा दे सकते के में बदवा दे सकते है जे दे उत्ते उदा पुन्नो स्वार होके गया है एगल सोच के उधी जजबाती कैफियत पर दी आजन दी ये ते कुछ इस तरह दा अंदास होन रहा है फिर मुड समझ करे लख तौबा बहुत बेद्वी होई यांदी फिर जिसलिए उन्हों समझ आई काल दी लख वरी तौबा कीती कर chicken मेरे कुलो बहुत बेद्वी हो गई जिस पर यार करे असवारी तेसदे जेड ना कुई जेदे पर जिस पर यानि पुन्नों ने सवारी कीती है तेसदे जेड वैसा उसके जैसा ते कोई हो ہी नहीं सकता को, कोई, मैं वांग, मेरी तरहा, नकर्मन, बदकिस्मत, बदबख्त, नहीं क्यांदी मेरे जैसा बदकिस्मत, बदबख्त, कोई नहीं कितवाल मिले न, ढोई, जो नुकिते भी, कोई, कितवाल, कहीं भी, ढोई, क्यांदे न, आसरा, सहारा मैं जैसा बदकिस्मत बदबखत कोई नहीं है जिनों किते भी कोई आस्था और सोहारा नहीं मिल्या आशम कौन्त मिले हास जेसनों ए हाशम शाय जिननों उधा हावंद महभूब हासके मिल्दा हुए जिसनु जान सुहागन साई जिसनु जिननु जिस औरतनु जिस औरतनु उदा महबूब हासके मिलदा हुए समझो उहुई खुश किस्मत और मुकदर वाली खातून साई में वही सुई इश्क दी थाबद कदमी आखरकार मुसीब्ता ना मकाबला कर दी ससी इश्क दी खातर जान कुर्बान कर देंदी ये ते इश्क विच थाबद कदम रहा कि अपने आपनों रहन दी दुनिया तक अमर कर लेंदी ये शेर वेखो सेर धार खोज उत्ते गश आया खोज केंदे ने खोरा खोरा नपना सुराग लानो यानि वो डैजर्ट दे वेच रात नू लेहा कि ये सी तो खुरान अपना एक फन होंदा है सुराग लाना एक आर्ट होंदा है पजार दे विच खोजी होंदेने होन भी पिंड़ा थावा विच किदर होंगे वो दास देने मतलब रात नो कि ते चोरी होईए था खोजी नो लह गया देने वो फिर पेरा नदा निशान वेख के दास देने था कि चोर किदर वो आया सी और किदर गया सिर धर खोज उत्ते घश आया यानि उटा दे पेरा दे निशान जिते उनों मैसूस होए जिन्हों लगा के उन्हों दे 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 उन्हों नार यह धी जान निकल गए आ मेहबूब यह वेसा खोष रहे मैं तेरी खाकर तोथ कारण तेरी खाकर थाल वेच जान गर्बान कर दीती जान गवां जान कर दिती डिगदे सार गये दम इकसे तानथों जान सुधाई डिगदे सारी यानि इननी बुरी हो दी हालत होगी इसी के डिगदे ही ये में ही डिगई फॉरण उदे दम निकल गए तानतों जान सुधाई और उदे तान विच्चों जान रूप सुधाई रवाना होगी परवाज करकी हाशिम कर लख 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 शुकराने इश्क वलों वै आई हाशिम शा लख लख शुकराना अजा कर के इश्क विच्चों वै आई मौावराए कामयाबी हासल होई इक्तसार नवी सी जी बड़ा खूबसूरत किस्सा सी छोटा जी है तो सिके जी लिख लो एक सो चप्वी बांदने और कमाल है वे कि इक्तसार नवी सी जबावजूद भी पढ़न वाले होते किस्सा बर पूरा सर मुरतब करदा है और हुन का कोई दो टाईस हो तो बाद लोग है किस्सा मुख्लिफ अंदाज ना लिख चुके ने लेकिन हाशम शाज जैसा फन किसे दूसरे देसे बेच नहीं है अफाकी सचाहिया किसे देवेच कई ऐसे मिस्टे ने कई ऐसे या लाइन्स ने जड़िया है ते किसे वेच लेकिन वो यूनिवर्सल ट्रोथ बाढ़ गए याने प्रोवर्ब दी हैसियत इख्यार कर गए याने कोई एक दो बीचो लेख लेना लेहुन यार असा संग तेरे कॉल करार ने बाया ससी महबूबन मुखातर करके कह रही है किसी तेरे संग तेरे साथ अपनी कीता होया कॉल करा ने बाद देता है याने पूरा करत देता है एक गल जान लई जाका फानी और कलाम ना जान यूनिवर्सल ट्रोथ जो थे ना कि दुनिया फानी ये खतम हो जान वाली है उजना थे चरवाहा सी नहां उन्ने जिसले विक्ष्या के ससी इस तरह आई पहले तो बादनियत हो लेकिन वेख्या जिसलिए ससीदी हालत ससी करीब आई फिर उन्हों मैसूस हो लग बेया कोई चुडएल है या कोई बला है फिर उन्हें वेख्या होड़ करीब आई यह मतलब जिस बुरी हालत वेशी डिग पर उरोधी मौत्वा क्या हो गई तै फिर फोरण जड़ा ओ चरवा यासी कि दुनिया फानी है और दुनिया खतम होन वाली हाशम चल वेखां की डरना होमन हारना टलती अब यो दही है आयाली दाना पहले ओ डरया ओफ जदा होया लेकिन फिर उनने अपने आपनों मजबूत कीता कि चलो जागे वेखना ने चाहिए कि कौन हो रहत है और की हाशम कौन फलक नो पकड़े जा चड़े तर पोड़ी है हाशम शा कौन है ऐसा जड़ा पोड़ी लाके सीड़ी लगाके फलक पक पहुंच जाए यानि अल्ला ताला दे मुताबिक हर बंदे दा निजा में इनसान अगर अस्माना नो जागे पढ़ना चाहे या बुलंदी दे पहुंचना चाहे जो एक देन वेच बुलंदी असल नहीं कर सेड़ा हाशम जान देन उल्टे आवन सब उल्टी बन जाए जो बंदे दा बुरा वक्त होंदा है तो सब को बुरा हो जाना हाशम मार रोलावे गलिया बान इश्क दी एहा बान तरीका का रवायत है हाशम इश्क दी रवायत रीत एख हुई है जो गलिया बेच मार के रोला के मारता है शिख दे हा यार मिले जिस देल नू कीमत कदर पिछाने तरस्दे आँनू सिख दे तरस्दे जना नू तरस्दे आँनू कोई चीज मिले हासल हुए उनू असल कदरो कीमत दा पता हुंदा तर ये नो कार बैठे बठाए को जासल हो जाए वो कदर नहीं जान सकता ये लाख पा संदूग चुपाईए आवग मुश्क गुलाबो के अंदा है गुलाब नो लाख वारी संदूगा विच विच चुपागे राखते ये तामी हो दी खशबो रुकी नहीं जा सकती चुपाई नहीं जा सकती हाशम बाज वकीलों कामिल फस्या कोण छुडावे जो दो बन्दा किसे खत्रे वेच मुसीबत वेच फस्कियावे कोई कामिल वकीली तो अनूद जो छुडा सकता आशम बाज सुके रब चाहा पालवेच चाह सुहाए अपने कुद्रत नाड़ सुके होए बाग एक पालवेच सुहाए सरसबस कर दे तख्तों चाह सुटे सुल्ताना खैर मंगन दर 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 बादशामा नो तख्तां उत्तों ठले सुटके फकीर बना दे और दर दर दी खैर मंगन लग पए अपने कुद्रत दे और उचाहे थे फकीर नो चुपके बादशाम बना दे हाशम जी ओ करे अदालत कौन करे नितारा जो अल्ला ताला ने इनसाफ कर देता उनो फिर कोई चैलेंज नहीं कर सके नितारा केंदेने चैलेंज नो एक दो लाइना जी डिसकस कर दो ते अच्छा होएगा होग वेगा लगाओग वो लगावेगी मारस उसने मारना पिछावस उस तो पुच्छया चड़े उस कहर उसनो कहर चड़या वगएरा ओ लफज ने किसे होर शायर ने यूज ने कीते बलके हाशम शाह ने पहली वारी अपनी शायरी वेच इस तरह दे इस किसम दे लफज यूज कीते हैं और मुक्दी काल चीक है जी हाशम शाह दी ससीप उनो शफिय अकीले उना ने मुरत्ब एडिट कीती है और तर्जमा भी कीता हुए है मुक्द्रा कौमी जबान तो च्छपी सी उदे विचो में है ले आए इते चुए पंद्रा वी और बाज उकार पंजी नमबर दा क्वेस्चन भी दे देंदा है लेहाजा तुसी लेंथ नो मद्दे नजर रखते हुए नो शाट और लेंथी कर से हुए पूर के लिए अल्ला हाफिज